नमस्कार, मैं प्रिया, पटना न्यूज में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं Patna की फटाफट ग्यारह खबरों को। Patna Half Marathon को लेकर शुरू हुई तैयारी, Milind Soman से लेकर आएंगे तमिलनाडु के स्वास्थ्य मंत्री। रविवार के दिन जहां आप एक तरफ छुट्टी पर होंगे, वहीं दूसरी तरफ Patna Half Marathon के तहत कई हजार छात्र Patna के चक्कर लगा रहे होंगे। अब तक की योजना के अनुसार इस मैराथन के तहत दौड़ Gandhi Maidan से शुरू होगी और दीघा दानापुर होते हुए फिर वापस Gandhi Maidan आएगी। सबसे खास बात यह है कि Patna Half Marathon में अभिनेता Milind Soman और तमिलनाडु के स्वास्थ्य मंत्री थिरु एम सुब्रमण्यम भी शिरकत करेंगे। इन दोनों ने मैराथन में शामिल होने की सूचना दी है। 27 मार्च को आयोजित हाफ मैराथन में ये दोनों 21 किलोमीटर की दौड़ भी लगाएंगे। जीतने वालों को भारी भरकम जीत की राशि मिलने वाली है। Patna के 5275 मतदाता करेंगे छह प्रत्याशियों के भाग का फैसला। जल्द ही विधान परिषद चुनाव का आयोजन होने वाला है, जिसमें ही बिहार की राजधानी Patna के 5275 मतदाता छह प्रत्याशी के भाग का फैसला करने वाले हैं। शुक्रवार को डीएम सह जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों और अभ्यर्थियों के साथ बैठक की और आदर्श आचार संहिता के बारे में जानकारी दी है। डीएम ने चुनाव से संबंधित की गई तैयारी के बारे में प्रतिनिधियों को बताया है, जिसके बाद ही अब चार अप्रैल को मतदान होना है। वहीं इसके लिए सभी प्रखंड मुख्यालय पर मतदान केंद्र बनाए गए हैं। Patna Junction पर तिरपन लाख रुपए का सोना हुआ बरामद। Patna Junction के रास्ते अवैध रूप से अब तक कई सामानों के आदान प्रदान की कोशिश की गई है, लेकिन अफसोस रेलवे पुलिस ने तस्करों के मंसूबों पर पानी फेर दिया है। बीते दिन की बात करें तो Patna Junction पर रेलवे पुलिस ने बड़े गिरोह का भांडाफोड़ किया। रेलवे पुलिस ने Patna Junction पर तिरपन लाख रुपए के सोने के साथ दो युवक को गिरफ्तार किया है। मिली जानकारी के अनुसार ही शुक्रवार को मुखबिर की सूचना पर ही रेलवे पुलिस ने यह कार्रवाई की, जिसके तहत ही आरपीएफ Patna और डीआरआई Patna के अधिकारी ने संयुक्त छापेमारी करते हुए गाड़ी संख्या एक दो तीन शून्य तीन के H A zero one coach से दो व्यक्तियों को नौ अदद सोने का बिस्किट और तीन अदद छोटे टुकड़े कुल यानी कि एक केजी सोने के साथ गिरफ्तार किया है। Patna Sahib station पर Guru Gobind Singh तो Rajgir station पर Gautam Buddha का लगेगा प्रिंट। बिहार के अलग अलग स्टेशनों की सूरत बदलने को लेकर बिहार सरकार लगातार काम कर रही है। इसी बीच Patna Sahib station के आगे Guru Gobind Singh का फुटप्रिंट लगाने का आदेश जारी किया गया है ताकि स्टेशन की अपनी पहचान हो, जबकि Rajgir रेलवे स्टेशन पर शांति के प्रतीक Gautam Buddha का फुटप्रिंट लगेगा। इसको लेकर बीते दिन ही रेल मंत्रालय के पैसेंजर सर्विस कमेटी के चेयरमैन रमेश चंद्र रत्न ने ऐलान कर दिया है। इसी दौरान उन्होंने बिहार के रेलवे स्टेशन पर अश्लील किताब बेचने पर फाइन लगाने की बात भी कही है। Patna Junction पर Madhubani painting का स्टॉल हुआ शुरू। बिहार की पहचान बन चुकी Madhubani painting की खरीदारी आप Patna Junction से भी आसानी से कर सकते हैं। भारतीय रेल द्वारा एक स्टेशन एक उत्पाद योजना की कड़ी में पायलट प्रोजेक्ट के तहत अगले पंद्रह दिनों के लिए Patna Junction पर Madhubani painting और इसके उत्पाद की प्रदर्शनी सह बिक्री केंद्र पूरी तरीके से शुरू हो जाएगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि स्टेशन एक उत्पाद से संबंधित घोषणा के अनुरूप स्थानीय कारीगरों, शिल्पकारों, कुम्हारों, बुनकरों और जनजातियों के बेहतर जीविकोपार्जन और कल्याण हेतु रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर स्थानीय उत्पाद की मार्केटिंग हेतु निर्धारित स्थान पर स्टॉल उपलब्ध कराने के लिए जंक्शन पर बिक्री केंद्र खोली है। दानापुर रेल मंडल के सीनियर डीसीएम सरस्वती चंद्र ने इस बात की जानकारी दी है।
Ruban Memorial Hospital में देश भर के प्रसिद्ध डॉक्टर हुए शामिल। बीते दिन राजधानी Patna स्थित Ruban Memorial Hospital के एक कार्यक्रम होटल मौर्य में आयोजित किया गया था। इसका आयोजन Ruban Memorial Hospital के एमडी डॉक्टर सत्यजीत सिंह ने किया। इसमें leading the next generation of health care विषय पर वर्कशॉप का भी आयोजन किया गया। इस दौरान ही नेशनल आईएमए और एएचपीआई के बीच एमओयू पर हस्ताक्षर हुआ। इससे स्वास्थ्य व्यवस्था, डॉक्टरों की सुरक्षा, हॉस्पिटल एथिकल को सुदृढ़ भी बनाया जाएगा। सबसे खास बात यह है कि इसमें बिहार समेत देश भर के प्रसिद्ध चिकित्सक शामिल हुए थे। Patna High Court में सोमवार को नहीं होगा न्यायिक कार्य। आमतौर पर सोमवार को Patna High Court में न्यायिक कार्य किए जाते हैं, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होने वाला है। हाईकोर्ट के महानिबंधक की तरफ से इसको लेकर दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है, जिसके तहत ही सुप्रीम कोर्ट के पूर्व मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति रमेश चंद्र लाहोटी के निधन पर आगामी सोमवार को सुबह साढ़े ग्यारह बजे के बाद Patna High Court में न्यायिक कार्य स्थगित कर दिया गया। इसके पहले मुख्य न्यायाधीश के चेंबर में हाईकोर्ट के सभी जज उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करते देखे गए। उसके बाद उनके सम्मान में न्यायिक कार्य स्थगित कर दिया गया। Patna Junior Football League में Dipanshu ने लगाई hat-trick. Rekha Devi Memorial Patna Junior Division Football League में शुक्रवार के मैच में न्यू बॉयज एफसी बख्तियारपुर और सिंह इलेवन ने जीत हासिल की है। यह लीग Patna फुटबॉल संघ की तरफ से चलाई जा रही है। सबसे खास बात यह है कि सिंह इलेवन बनाम नॉर्थन इंटरनेशनल स्कूल के बीच खेले गए मुकाबले में सिंह इलेवन के खिलाड़ी पूरी तरह से हावी रहे। Dipanshu ने इस मैच में दसवें, अठारहवें और सैंतीसवें मिनट में गोल कर अपनी hat-trick पूरी की है। वहीं इस दौरान सिंह इलेवन ने नॉर्थन इंटरनेशनल स्कूल को पाँच शून्य जबकि न्यू बॉयज एफसी बख्तियारपुर ने न्यू यारपुर क्लब को एक शून्य से हराया। Patna में मिले कोरोना के तीन मामले। बिहार में कोरोना के मामलों में गिरावट जारी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर नौ मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद ही बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या बत्तीस पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो इसमें राजधानी Patna में कोरोना संक्रमित तीन मामले की पुष्टि हुई है। ज्ञात हो Patna में लगातार कोरोना के मामलों में उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। Patna के Golghar में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। 20 जुलाई सत्रह सौ छियासी को Golghar का निर्माण हुआ। इसमें एक ही बार में एक लाख चालीस हजार टन अनाज का भंडारण किया जा सकता है। दरअसल सूखे से निदान के लिए इसकी व्यवस्था की गई है। इसकी ऊंचाई 125 मीटर और इसकी ऊंचाई 125 मीटर बताई गई है। इसके साथ ही इस पर 145 सीढ़ियां हैं। मिली जानकारी के अनुसार जिसके द्वारा आप ऊपर चढ़ सकते हैं, पूरा Patna देख सकते हैं। इसकी जगह पर आप गंगा का दृश्य भी देख सकते हैं। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 22 कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम अड़तालीस हजार तीन सौ रुपए है। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम बावन हजार छह सौ नब्बे रुपए है। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो सत्तर हजार रुपए है। इसके साथ ही राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत एक सौ नौ दशमलव दो शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल के दाम चौरानवे दशमलव दो नौ रुपए प्रति लीटर है। वहीं अगर आज हम तापमान की बात करें तो अधिकतम अड़तीस डिग्री सेल्सियस है, वहीं न्यूनतम सत्ताईस डिग्री सेल्सियस है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार राजधानी Patna की सबसे खूबसूरत जगह कौन सी है? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Patna की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।